Hello students, a very good morning. I am your teacher from Sanskriti Gurukulam School. How are you students? I hope you all are fine. Today I am going to take up subject Hindi. Hindi में बेटा आज हमारा पाठ आठ की exercise फिल करेंगे। ओके स्टूडेंट, सो आप अपने बुक के पेज नंबर 44 को ओपन कीजिए और आप मेरे साथ साथ बुक को फिल भी करेंगे और साथ में समझेंगे भी। ओके स्टूडेंट्स, सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला कॉलम क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित शब्दों का उच्चारण करते हुए पुनः लिखिए। तो ये आपको भी पता है, फुलझड़ी, मुड़ेर, उजियारा, अंधियारा और स्नेह, ये आपको टू टाइम्स फिर से और लिखना है। नेक्स्ट पेज, प्रश्न उत्तर है जो हमें पीडीएफ के माध्यम से भेज दिए जाएंगे और आपको एक बार मैं समझा भी देती हूँ। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कविता के बीच में हैं, वो वाले क्वेश्चंस तो अलग हैं, बट आपको ये क्वेश्चंस में से भी कुछ क्वेश्चंस कट भी होंगे और कुछ क्वेश्चंस में अलग से करवाऊंगी। दीपावली को दीप का त्योहार क्यों कहा जाता है? क्योंकि उस दिन हम दीप जलाते हैं। कवि ने किन किन स्थानों पर दीपक जलाने के लिए कहा है? हमारे बूढ़े बुजुर्ग हैं उनके लिए, और जो हमें छोड़कर चले गए उनके लिए, देश के रक्षक सैनिक के लिए, भगवान के लिए, हर किसी के लिए दीप जलाने के लिए कहा है। धरी पर दीप जलाने से कवि का क्या आशय है? धरी पर दीप जलाने से कवि का यह आशय है कि हमारे घर में कभी भी अंधेरा ना हो, हमेशा उजाला ही रहे। दीप सबको क्या सीख देता है? दीप सबको अंधेरे में उजाले का सीख देता है। अंधकार में दीपक जलाकर हमें क्या संदेश देता है? ये वाला क्वेश्चन है हॉट क्वेश्चन, मतलब ये क्वेश्चन आपका डिफिकल्ट है, इसको हमको नहीं करना है। थर्ड क्वेश्चन, सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। अंधियारा आंखों का तारा से कवि का तात्पर्य है बुढ़ापे का सहारा। इसका आंसर ये है। किससे कौन सुनाती थी? बूढ़ी काकी। अब उसके बाद है हमारा पद्यांश। निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर आधार प्रश्नों के उत्तर देखिए। धरती को सुख दुख किस तरह हो सकते हैं? दीप जलाकर। दीप से दीप मिलने से उजाले को पाती सी बन जाती है। नई सुबह सपने में कवि का तात्पर्य सपने देखना। दो दो पर्यायवाची शब्द भी लिख दिए। उसके बाद ये देखिए यहाँ पे कुछ बहुवचन है, घंटा का घंटे, तो ये गलत लिखे हो, जहाँ पर सही है वहाँ पर मैंने टिक किए। तो आप देख रहे हैं घंटा का घंटे, विपदा का विपदाएं, गली का गलियां, कविता का कविता। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट पेज। पर्यायवाची शब्द है वृक्ष का तरु पेड़, नदी का तटनी सरिता, पक्षी का खग विहग। और अनुस्वार अनुनासिक शब्द लगाने, अनुस्वार होती है अंकी मात्रा और अनुनासिक होता है आहा की मात्रा। ये देखो दोनों लगे हुए हैं, आपको वैसे ही लिखने हैं। फिर उसके बाद आओ दीप जलाए, कविता याद करके सुनाना है, तो आपको आओ दीप जलाए कविता याद करना है। दीपावली के त्योहार में साथ कौन कौन सी कथा जुड़ी है पता लगाकर कक्षा में चर्चा कीजिए। दीप से संबंधित अन्य कवियों की कविताओं का संग्रह पुस्तक में लिखिए। यह भी जानिए दीपावली दीपों का त्योहार है, साथ भी फसलों का भी। इस समय धान, गन्ना, मक्का, बाजरा आदि की फसल तैयार होकर घरों में आती है। इससे त्योहार का आनंद कई गुना बढ़ जाता है। घरों में तरह तरह के पकवान भी बनाए जाते हैं। I hope students आपको समझ में आया होगा चैप्टर की exercise. क्वेश्चन आंसर, शब्दार्थ और कठिन शब्द आपको पीडीएफ के माध्यम से भेज दिए जाएंगे, वो आपकी नोटबुक में लिखना है और बुक exercise आपको बुक में फिल करना है। Okay student, so thank you so much. Stay home, stay safe. घर पर रहें, सुरक्षित रहें।